नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आज हम Kullu District से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू करने वाले हैं। तो चाहे आप हाई लेवल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या लो लेवल एग्जाम की, मैंने हर टाइप के जो एमसीक्यू है वो इस पीडीएफ में डाल दिए। और हाँ, Kullu District पे एक Descriptive lecture भी बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप उस Descriptive lecture को देखोगे तो यकीनन आप ये जो आज के एमसीक्यू है इनमें सारे क्वेश्चन सही करने वाले हो। बाकी बिना किसी देरी के हम आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो Kullu District से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, seven waziris used to come under Kullu state, the present Kullu city was under which waziri? तो कहना क्या चाहता है, कुल्लू रियासत के अंतर्गत सात वजीरी आती थी, वर्तमान कुल्लू शहर किस वजीरी के अंतर्गत आता है? तो बताइए किसके अंडर आता है। जैसे कि आपको पता है कुल्लू जो रियासत थी वो सात वजीरी के अंडर आती थी, जैसे वजीरी रूपी हो गई, वजीरी लक्सरी, वजीरी परोल, वजीरी लग महाराज। तो जो अभी कुल्लू शहर आपको देखने को मिलता है वो किस वजीरी के अंडर आता था? तो बताइए आपका आंसर क्या होगा, वजीरी रूपी, वजीरी लक्सरी, वजीरी परोल या वजीरी महाराज। तो फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है वजीरी परोल। तो जो कुल्लू शहर आप अभी देख रहे हो वो किसके अंडर आता था, वो वजीरी परोल के अंडर आता था। तो Descriptive lecture में मैंने आपको सारी चीज़ें डिटेल में बता रखी है, तो क्वेश्चन का लेवल अच्छा होने वाला है और ऐसा ईजी भी होगा, अच्छा भी होगा। तो दोनों टाइप के क्वेश्चन आपको इसमें मिलने वाले हैं। तो चाहे जैसा भी एग्जाम हो, हम तो हर चीज़ कवर करने वाले हैं। सेकंड है, which of the following places was never the capital of the princely state of Kullu. तो निम्न में से कौन सा स्थान किस कुल्लू रियासत का कभी भी राजधानी नहीं थी? तो बताइए कौन सी कुल्लू की राजधानी कभी भी नहीं थी? तो तीन तो होगी और एक राजधानी नहीं होगी, जगत सुख, नगर, सुल्तानपुर, कुल्लू। तो बताइए सेकंड का राइट आंसर क्या होगा? सेकंड का जो राइट आंसर है वो है कुल्लू। तो कुल्लू जो है वो कभी भी कुल्लू रियासत की राजधानी नहीं थी। सबसे पहली कौन सी थी? जगत सुख थी। उसके बाद विशुद्धपाल नगर में शिफ्ट करते हैं और उसके बाद जो जगत सिंह होते हैं वो कहाँ पर, वो सुल्तानपुर में शिफ्ट करते हैं। तो कुल्लू कभी भी कुल्लू रियासत की राजधानी नहीं थी, बाकी तीनों थी। सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन डी है। थर्ड है, who was the founder of the princely state of Kullu. तो कुल्लू रियासत के संस्थापक कौन थे? तो ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ा रखी है Descriptive lecture में। ऑप्शन क्या है, अजबर सेन, वहिंग मणिपाल, वसंत पाल, सुशर्मा चंद। तो बताइए थर्ड का राइट आंसर क्या है? थर्ड का इजी सा आंसर है वो क्या है, वहिंग मणिपाल। तो ये जो वहिंग मणिपाल थे इन्होंने कुल्लू रियासत की स्थापना की थी और कुल्लू की सबसे पहली जो राजधानी यानी कैपिटल थी वो जगत सुख थी, जिसे नास्त भी बोलते थे। सेकंड क्वेश्चन है, fourth question, who shifted the capital of the princely state of Kullu from Jagat Sukh to Nagar. तो मैंने आपको अभी बताया किसने कुल्लू रियासत की राजधानी जगत सुख से कहाँ पर शिफ्ट की, नगर में। तो बताइए किसने, सूरजपाल, विशुद्धपाल, भागपाल या जगत सिंह। तो फोर्थ का राइट आंसर क्या है? फोर्थ का जो राइट आंसर है वो है विशुद्धपाल। तो जो कैपिटल थी सबसे पहली कैपिटल कुल्लू की जगत सुख थी और नगर किसने शिफ्ट की थी, विशुद्धपाल ने, और नगर से जो है सुल्तानपुर शिफ्ट की थी जगत सिंह ने। तो फिलहाल तो हमें जगत सुख से नगर बोला था, कैपिटल किसने शिफ्ट की, तो हमारा आंसर होगा विशुद्धपाल। चलिए नेक्स्ट करते हैं fifth question, Where among the following is the oldest capital of the princely state of Kullu located. तो कुल्लू जो रियासत थी उसका जो प्राचीनतम राजधानी थी वो कौन सी थी, यानी सबसे ओल्डेस्ट जो कैपिटल थी वो कौन सी थी। फिफ्थ में हमें ऑप्शन दी है नगर, कुल्लू, सुल्तानपुर, कालसी। तो देखिए अब यहाँ पर हमें जगत सुख जो था वो ऑप्शन में नहीं दिया, तो जगत सुख तो हम कर नहीं सकते। जगत सुख के बाद कौन सी थी, नगर, तो नगर हमारा इसमें राइट आंसर होगा। नगर के बाद सुल्तानपुर बनती है तो सुल्तानपुर कट गया, और जो कुल्लू है वो तो कभी रियासत रही नहीं, वो राजधानी रही नहीं, कालसी भी नहीं रही, तो ऑप्शन के हिसाब से नगर होगा। मगर अगर जगत सुख दिया होता तो हम जगत सुख को करते हैं, मगर अभी आपके सामने जो ऑप्शन दिया उसके अकॉर्डिंग नगर जो है वो ओल्डेस्ट कैपिटल है। तो क्वेश्चन को डिफिकल्ट करने के लिए एग्जामिनर किसी भी टाइप से पूछ सकता है। सिक्स्थ है, the capital of Kullu was shifted from Nagar to Sultanpur in dash AD during the Raja Jagat Singh. अब इसमें देखिए, इसमें हमें बता ही दिया कि नगर से सुल्तानपुर किसने शिफ्ट की, राजा जगत सिंह ने, मगर हमसे पूछा कौन से साल में, कौन से ईयर में की। तो बताइए 1656, 1660, 1657 या 1660। तो सिक्स्थ का राइट आंसर क्या है, सिक्स्थ का जो राइट आंसर है वो है 1660। तो 1660 में जो राजा थे कुल्लू के वो थे जगत सिंह, उन्होंने कैपिटल नगर से सुल्तानपुर शिफ्ट की थी। सिक्स्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी 1660 है। सेवंथ है, who was the king of Kullu, who was the last ruler with the surname Pal to rule around 1450। तो कहना क्या चाहता है, कुल्लू का वह राजा कौन था जो पाल उपनाम से 1450 के आसपास शासन करने वाला अंतिम राजा बना। तो मैंने आपको बताया था Descriptive lecture में कि पाल सरनेम सबसे लास्ट में किसने यूज़ किया, यानी उसके बाद तो यूज़ ही नहीं किया किसी ने, तो वो कौन थे, कैलाश पाल थे, महीपाल थे, नारद पाल थे या निसुद्दीन पाल थे। तो सेवन्थ का जो राइट आंसर है वो है कैलाश पाल। तो बहिमणि पाल थे, उन्होंने कुल्लू रियासत की स्थापना की, पाल सरनेम वहां से चला आ रहा था। फिर कैलाश पाल लास्ट राजा थे जिन्होंने पाल सरनेम यूज किया। उसके बाद जो है आपके वो सिंह कुछ आ जाते हैं, तो सिंह जो है वो फिर चेंज हो जाती है, पाल से कौन सा सरनेम यूज होने लग जाता है, सिंह में। तो कैलाश पाल राज थे जिन्होंने पाल सरनेम यूज किया था। एट्थ है, which king of Kullu was the son of the concubine. तो कुल्लू का कौन सा राजा रखैल का बेटा था। तो बताइए कौन सा कुल्लू का राजा था जो रखैल का बेटा था, अजीत सिंह, विक्रम सिंह, राज सिंह या जय सिंह। तो क्वेश्चन नंबर एट है, एट का जो राइट आंसर है वो है अजीत सिंह। तो अजीत सिंह क्या थे, ये एक रखैल के बेटे थे। एट का right answer option A Ajit Singh है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं ninth, who was the ruler of Kullu at the time of Meru Varman invasion. तो ये दोनों जो है आपका मैंने बता रखा है जब मैंने चंबा की हिस्ट्री भी कराई थी और कुल्लू की, कि मेरू वर्मन ने जब कुल्लू पे हमला किया था तो उस समय कुल्लू के राजा कौन थे, वो थे दत्तेश्वर पाल, जिन्हें उन्होंने मार दिया था। तो ऑप्शन देख लेते हैं, भूमिपाल, दत्तेश्वर पाल, जगत सिंह, परमपाल। तो कौन थे, दत्तेश्वर पाल थे कुल्लू के राजा जब मेरू वर्मन चंबा के राजा थे, और मेरू वर्मन ने कुल्लू पे हमला किया और दत्तेश्वर पाल को मार गिराया था। टेंथ है, who was the contemporary of Raja Sansar Chand the Raja of Kullu. तो कहना चाहता है राजा संसार चंद का समकालीन कुल्लू का राजा कौन था। तो जब राजा संसार चंद कांगड़ा के राजा थे तो उस समय कुल्लू का राजा कौन था, सिंपली ये पूछ रहा है। वीर सिंह थे, प्रीतम सिंह थे या जगत सिंह थे, बताइए। टेंथ का राइट आंसर क्या हुआ, टेंथ का जो राइट आंसर है वो है प्रीतम सिंह। तो कुल्लू के राजा कौन थे, जब कांगड़ा के राजा संसार चंद थे तो कुल्लू के राजा प्रीतम सिंह थे।
इलेवंथ है, in which year did the Tibetans attack the Kullu kingdom. तो जो तिब्बतीय थे उन्होंने कुल्लू राज्य पर आक्रमण कब किया, आपको ईयर बताना है। 1470, 1500 ईस्वी, 1530 ईस्वी, 1560 ईस्वी। तो इलेवंथ का जो राइट आंसर है वो है 1530 ईस्वी। तो जो तिब्बतियंस थे उन्होंने कुल्लू पे हमला कब किया था, 1530 ईस्वी में किया था। तो हाई लेवल के क्वेश्चन भी रखे हैं इसमें। तो ऐसा है चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपकी जो सीरीज मैंने चला रखी है HP GK MCQ series, हमारे चैनल में जाना, वहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगी, हर एक टॉपिक उसमें मैं कवर कर रहा हूँ। तो ऐसा है Descriptive lecture भी पढ़ा रहा हूँ और साइड बाय साइड एमसीक्यू भी करा रहा हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो कुल जो हिमाचल का जीके है वो कुल मिला के मैं पूरा फिनिश कर दूंगा और आपको उसके बाहर कोई भी बुक तक लेने की जरूरत नहीं है, सब कुछ मैं कवर करने वाला हूँ इन डिटेल। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं, Which king of Kullu freed Kullu from the control of Chamba between सत्रह सात सौ अस्सी या आठ सौ एडी। तो कुल्लू के किस राजा ने सात सौ अस्सी आठ सौ ईस्वी के बीच कुल्लू को चंबा के नियंत्रण से मुक्त करवाया था? तो बताइए किसने कराया था, रामपाल ने, जरेश्वर पाल ने, सरसपाल ने या परमपाल ने? तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या है, ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो है जरेश्वर पाल। तो मैंने आपको बताया था जो चंबा के राजा थे कौन थे, मेरुवर्मन। उन्होंने कुल्लू पे हमला किया जब कुल्लू के राजा दतेश्वर पाल थे और दतेश्वर पाल को मार कर मार दिया था। फिर कुल्लू किसके अधीन आ गया था, चंबा के अंडर। मगर चंबा पे जो है वो तिब्बतियंस ने उस समय हमला किया था, तो उससे हमले से फायदा उठा के क्या किया था, जरेश्वर पाल ने जो कुल्लू था उसे चंबा से फ्री कर दिया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, ऐप को डाउनलोड कर लेना। वहाँ पर आपको patwari, sub inspector, JBT commission, हर एक एग्जाम का कोर्स मिल जाएगा जिसमें पाँच से छः टीचर्स ने पूरा सिलेबस कवर कर रखा है और आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी, प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा, जिसके बाहर आपको कोई भी सोर्स फॉलो करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, एक बार जो कोर्सेज है उन्हें चेकआउट जरूर करना। बाकी हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। थर्टीन है, during the reign of which king of Kullu Lahaul was conquered by king of Chamba. तो कहना चाहता है कुल्लू के किस राजा के शासनकाल में लाहौल को चंबा के राजा ने जीत लिया था। तो जो चंबा के राजा थे उन्होंने लाहौल को कब्जे में ले लिया था, उनको जीत लिया था। तो उस समय कुल्लू के राजा कौन थे, सिंपली ये पूछ रहे हैं। सूरजपाल थे, रक्षपाल थे, रुद्रपाल थे या कर्णपाल थे। तो बताइए कुल्लू के राजा कौन थे। थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है रुद्रपाल। तो कुल्लू के राजा रुद्रपाल थे। जब चंबा के राजा ने क्या है लाहौल को जीत लिया था, लाहौल को कॉन्क्वर कर लिया था, तो उस समय कुल्लू के राजा रुद्रपाल थे। फोर्टीन है, what was the old capital of Kullu king from where their twelve generation ruled. तो कुल्लू राजाओं की पुरानी राजधानी क्या थी जहां से उनकी बारह पीढ़ियों ने शासन किया था। तो कुल्लू की सबसे जो ओल्डेस्ट कैपिटल यानी राजधानी थी वो मैंने आपको कई बार बता दिया कौन सी है, मनाली थी, जगत सुख थी, सुल्तानपुर थी या बजौर थी। तो बजौरा तो ऑप्शन कट गया क्योंकि तो बनी नहीं, मनाली भी नहीं पटी, तो जगत सुख या सुल्तानपुर होगी। तो ओल्डेस्ट तो मैंने आपको कई बार बताया कौन सी थी, जगत सुख। जो सबसे पहली कैपिटल थी वो बहिमन पाल ने कौन सी, जगत सुख बनाई थी। तो यहाँ पर बारह पीढ़ियों ने राज किया था कुल्लू के जो बारह राजा थे उन्होंने राज किया था, तो जगत सुख से। चलिए फिफ्टीन देखते हैं। Which king of Kullu around the middle of sixteen century suppress Thakurs who often challenge his authority? तो सोलहवीं शताब्दी के मध्य के आसपास कुल्लू के किस राजा ने उन ठाकुरों को दमन कर दिया जो अक्सर उसकी सत्ता को चुनौती देते थे? तो बताइए कुल्लू के कौन से राजा थे जिन्होंने जो ठाकुर थे उनकी उनको दबा दिया था, उनकी जो चुनौती देते रहते थे बार बार, तो उनकी चुनौती को जो है वो कबूल करके उन्हें दबा दिया था। तो विधि सिंह थे, मान सिंह थे, प्रताप सिंह थे या बहादुर सिंह थे? तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर है ये है बहादुर सिंह। ये कुल्लू के राजा थे जिन्होंने जो भी ठाकुर थे जो उन्हें चैलेंज करते रहते थे उन सबको दबा दिया था। तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वो है बहादुर सिंह। सिक्सटीन है, at which place in Kullu district is the Sati memorial of the king of Kullu situated? तो कहना चाहता है कुल्लू जिले के किस स्थान पर कुल्लू के राजाओं की सती स्मारक स्थित है? तो बताइए कुल्लू के राजाओं की जो सती स्मारक है वो कहाँ पर है? नगर में है, सुजला में है, बजौरा में है या बंजार में है? तो सिक्सटीन का जो राइट आंसर है वो है नगर। तो नगर में क्या है, कुल्लू के जो राजा है उनकी सती स्मारक है। तो सिक्सटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए नगर हो गया। सेवनटीन है, which sage is associated with Nirmand area of Kullu? तो कुल्लू के निर्मंड इलाके में कौन सा ऋषि जुड़ा है? तो बताइए कुल्लू का जो निर्मंड है, निर्मंड कहाँ पड़ता है? कुल्लू में। और वहां से कौन से ऋषि जुड़े हुए हैं? व्यास ऋषि, वशिष्ठ, परशुराम या विश्वामित्र। तो सेवनटीन का राइट आंसर क्या है? सेवन का तो राइट आंसर है वो है परशुराम। ठीक है, निर्मंड जो है कुल्लू का, वहां से कौन से जो ऋषि है वो एसोसिएटेड है, वो है परशुराम। सेवनटीन का right answer option C Parshuram हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं eighteen, Parshuram Kothi is in which village of Kullu district? तो जो परशुराम कोठी है वो कुल्लू के किस जिले या किस गांव में है? तो बताइए कहाँ पर है, कुल्लू के कौन से गांव में परशुराम कोठी है? ढाबा, जगतसुख, निर्मल या दशाल। तो मैंने अभी आपको बताया जो निर्माण था उससे कौन से ऋषि रिलेटेड थे, वो थे परशुराम। तो आंसर क्या होगा इसका? निर्माण ही होगा। तो निर्माण में क्या है? परशुराम कोठी है। एटीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। नाइनटीन्थ है, which uncle of Raja Ajit Singh of Kullu princely state invaded Kullu with the help of Raja of Kangra Mandi and was finally defeated due to the treachery of the Raja of Mandi? तो कहना चाहता है कुल्लू रियासत के राजा अजीत सिंह के किस चाचा ने कांगड़ा और मंडी के राजाओं की मदद से कुल्लू पर आक्रमण कर दिया और अंत में मंडी के राजा की दगाबाजी के कारण हार गया? तो बताइए कुल्लू के जब राजा थे कौन थे? राजा अजीत सिंह थे। तो उनके अंकल ने क्या किया था? कुल्लू पे हमला कर दिया था। किसकी सहायता से? जो कांगड़ा के राजा थे और मंडी के राजा। बाद में जो मंडी के राजा वो उन्हें धोखा दे देते, जिस वजह से जो अपने अटैक है उसमें वो सफल नहीं हो पाते। तो बताइए वो कौन थे, कौन से अंकल थे, यानी अजीत सिंह के अंकल कौन थे? किशन सिंह थे, झगड़ सिंह थे, हीरा सिंह थे या लाल सिंह थे? तो बताइए नाइनटीन का राइट आंसर क्या है? नाइनटीन का जो राइट आंसर है वो है किशन सिंह। तो ये अजीत सिंह के अंकल थे किशन सिंह। इन्होंने जो कांगड़ा के राजा और मंडी के राजा थे उनकी हेल्प से जो है कुल्लू पे हमला किया था। बाद में जो मंडी के राजा होते हैं वो दगा देते, इस वजह से वो सफल नहीं हो पाते। तो ये अंकल थे, कौन थे? किशन सिंह थे, अजीत सिंह के अंकल, जो कि कुल्लू के राजा थे।
20 थे, which European traveller visited Kullu in 1820 on his way to Ladakh. तो लद्दाख जाते हुए किस यूरोपीय यात्री ने 1820 में कुल्लू की यात्रा की थी? तो ये मैंने Descriptive lecture में आपको बताया था कि कौन से यूरोपियन ट्रैवलर थे, फर्स्ट यूरोपियन ट्रैवलर थे जिन्होंने कुल्लू की यात्रा की थी। मूरक्राफ्ट थे, विग्ने थे, या मेजर हे थे, या आरसी ली थे। तो आरसी ली तो अलग ही है, उन्होंने जो ब्रिटिश वैरायटी के सेब थे वो कुल्लू में लगाए थे, तो ऐसे ही कट जाएगा। तो ऐसा होता है कभी कभार आपको पता होता है कि हाँ ये चीज़ तो इससे रिलेटेड है तो ये तो हो ही नहीं सकती, तो उन ऑप्शन को तो सीधा ही काट दिया करो। अब आपका 20 में पूछा था कौन थे, तो वो मूरक्राफ्ट थे। तो ये यूरोपियन ट्रेवलर थे जो 1820 में लद्दाख जा रहे थे, तो अब ये कुल्लू से गुजरे थे। तो 20 का right answer option A Moorcroft है। 21 है, which foreign tourist has written extensively on the glory of ancient Kullu state. तो किस विदेशी पर्यटन ने जो प्राचीन कालीन कुल्लू राज्य था उसके ऊपर बहुत विस्तार में लिखा था? तो किसने लिखा था? फाहियान ने, मैगस्थीन ने, वैन सैंग ने या यंगहुए एंस्ते ने। तो नाम भी अजीब अजीब से लिखे। तो जब मैंने Descriptive lecture कराया था तो उसमें आपको बताया था कौन से जो हैं वो आए थे कुल्लू आए थे, ये चाइनीज ट्रैवलर थे हुएंग सैंग। तो ये Kullu District जो कुल्लू रियासत थी उसमें आए थे और कुल्लू के बारे में इन्होंने लिखा था। जो कुल्लू की हिस्ट्री है उसका सोर्स हमें मिलता है वो इनके लेख से ही मिलता है, इन्होंने लिख रखा है, तो उससे हमें जो है थोड़ी नॉलेज मिलती है कुल्लू की हिस्ट्री की भी। तो 21 का राइट आंसर हुएंग सैंग है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 22, where was the headquarter of Kullu in the ancient time. तो प्राचीन समय में कुल्लू का मुख्यालय कहाँ था? तो बताइए कुल्लू का मुख्यालय कहाँ था? ब्रह्मपुर में, जगत सुख में, मुरगुल में या काला टोप में? तो 22 का राइट आंसर क्या है? 22 का राइट आंसर जगत सुख में। तो सबसे पहली कैपिटल यानी राजधानी कौन सी थी? वो जगत सुख ही थी। तो हेडक्वार्टर का मतलब वही हुआ, कौन सा हेडक्वार्टर था सबसे एंशिएंट कुल्लू का, वो था जगत सुख। 23 है, which of the following is not near Kullu. तो इनमें से कौन सा कुल्लू के निकट नहीं है? तो बताइए कौन सा नहीं है? सुल्तानपुर पैलेस, दियो टिब्बा, काला टोप, जगत सुख। तो बताइए कौन सी जो जगह है वो कुल्लू के पास नहीं है? तो 23 का राइट आंसर है वो है काला टोप। काला टोप का है, ये चंबा में पड़ता है, कुल्लू में नहीं पड़ता। बाकी जो तीनों जगह है वो कुल्लू में पड़ती है। जो सुल्तानपुर पैलेस है, दियो टिब्बा है और जगत सुख है, ये कहाँ है? Kullu District में ही है। 24 है, Waziri Rupi is in which district. तो जो बजीरी रूपी है वो किस जिले में है? तो बताइए किस में है? ऑप्शन आपको दे रखे हैं शिमला, कुल्लू, किन्नौर। तो बताइए वजीरी रूपी कहाँ पर है? तो वजीरी रूपी कहाँ पर है? 24 का राइट आंसर क्या है? वो है कुल्लू। अब आपको बताया था जो कुल्लू था उसे 7 वजीरी में डिवाइड किया था, वजीरी लग महाराज, वजीरी परोल, वैसी वजीरी रूपी कहाँ थी? ये कुल्लू में था। तो 24 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 25 है, when did the Sikh defeated the Palas of Kullu. तो कुल्लू के पालों को सिखों ने कब हराया था? तो बताइए कुल्लू के जो पाल्स थे उन्हें जो सिख्स थे उन्होंने हराया था, तो कौन से ईयर में हराया था? 1740, 1750, 1820 या 1830। तो 25 का जो राइट आंसर है वो है 1820। तो 1820 में जो कुल्लू के पाल्स थे उन्हें किसने हराया था? सिखों ने हरा दिया था। 25 का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
26 है, in which ancient book is the description of Kullu found. तो किस प्राचीन पुस्तक में जो कुल्लू है उसका वर्णन मिलता है? तो बताइए किसमें मिलता है? बृहत संहिता में, विष्णु पुराण में, रामायण में या उपरोक्त सभी में? तो 26 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है उपरोक्त सभी में। तो Descriptive lecture में बताया था रामायण में कैसे जो हिडिंबा है उसने शादी किसने की थी, यानी भीम ने शादी की थी, राक्षस ने जो हिडिंबा थी उसने, तो वो कुल्लू से रिलेटेड थी। तो रामायण में मिलता है, विष्णु पुराण में और बृहत संहिता, इन तीनों में ही मिलता है। तो आंसर उपरोक्त सभी में है। 27 है, which ancient author described Kullu in his writing. तो किस प्राचीन लेखक ने अपने लेखों में कुल्लू का वर्णन किया था? तो बताइए किसने किया था? पाणिनि ने, विशाखा दत्त ने, वराहमिहिरा ने या उपरोक्त सभी ने? तो 27 का राइट आंसर क्या है? 27 का जो राइट आंसर है वो है उपरोक्त सभी। तो हिमाचल प्रदेश की सबसे ओल्डेस्ट जो रियासत थी वो कौन सी थी? वो कांगड़ा थी, जिसे त्रिगर्त भी बोलते थे। उसके बाद कुल्लू ही आती है। सेकंड जो एंशिएंट रियासत थी वो कुल्लू ही थी। तो पाणिनि, विशाखा दत्त, वराहमिहिर, इन तीनों ने ही उल्लेख कर रखा है अपनी बुक्स में, किसके बारे में? कुल्लू के बारे में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 28 है, what is the importance of Salari stone inscription Kullu. तो सलारी पत्थर लेख कुल्लू का क्या महत्व है? तो बताइए क्या महत्व है इसमें? जो है गुप्त शासक कुमार गुप्त और स्कंदगुप्त के अभियान का वर्णन मिलता है। इसके अनुसार गुप्त शासन चंद्रगुप्त ने पहाड़ी शासकों से सैनिक सहायता प्राप्त की थी। जो हेणु आक्रमणीय थे उनके विध्वंस का विवरण मिलता है। या हर्षवर्धन के काल में हिमाचल में शांति और समृद्धि की प्रशंसा की गई है। तो बताइए जो सलारी स्टोन इंस्क्रिप्शन है कुल्लू की, उससे हमें क्या पता लगता है? 28 का जो राइट आंसर है इसमें पता लगता है इसके अनुसार जो गुप्त शासक थे चंद्रगुप्त ने पहाड़ी शासकों से जो सैनिक सहायता थी वो मांगी थी, यानी प्राप्त भी की थी, बाद में मिल भी जाती है। तो सलारी स्टोन इंस्क्रिप्शन से पता लगता है जो गुप्त शासक थे चंद्रगुप्त, उन्होंने पहाड़ी शासकों से जो है सैनिक सहायता प्राप्त की थी। 28 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 29 है, in which district is the Allain Duhangan project located. तो जो आपका एलेन दुहनगन परियोजना है किस जिले में है? तो किन्नौर में है, कुल्लू में है, शिमला में है, चंबा में। तो Kullu District की बात करें तो कहाँ? कुल्लू में ही होगा। तो एलेन दुहनगन परियोजना कहाँ है? ये Kullu District में ही है। फिर 30, what is Malana in Kullu famous for. तो कुल्लू का जो मलाना है वो किस लिए फेमस है आपको ये बताना है। तो विश्व का सबसे प्राचीन लोकशाहियों में से एक, जिसमें करीबन 500 परिवार है, स्वतंत्र राजकीय एवं न्यायिक तंत्र, देवता जामलू की पूजा यहाँ होती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है उपरोक्त सभी। तो मलाना क्या है, यहाँ पर वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी भी है, जो देवता जामलू है उनकी पूजा भी की जाती है। तो ये इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which village of Himachal Pradesh is the world's oldest democracy. तो मैंने अभी आपको बताया कि हिमाचल प्रदेश का जो सबसे प्राचीनतम लोकतंत्र मिलता है, हिमाचल प्रदेश नहीं विश्व का, तो विश्व का सबसे प्राचीनतम लोकतंत्र कहाँ मिलता है? निर्मण में, रामपुर में, मलाना में या राख में। तो 31 का राइट आंसर क्या है? 31 का जो राइट आंसर है वो है मलाना। तो मलाना में वर्ल्ड की ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी मिलती है। 32 है, Malana village of Kullu district is famous for what. तो कुल्लू जिले का जो मलाना गांव है वो किस लिए फेमस है? तो बताइए किस लिए?
यहाँ पर खनिज भंडार है, महादेव मंदिर है, संसार का प्राचीनतम लोकतंत्र है या चांदी भंडार है। तो ये वही चीज़ होगी, इंग्लिश में ऊपर दिया हुआ था, संसार का प्राचीनतम लोकतंत्र है यानी वर्ल्ड की ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है मलाना विलेज में। थर्टी थ्री देखते हैं, which of the following was not the capital of Kullu princely state. तो कुल्लू का इनमें से कौन सा जो है वो राजधानी नहीं थी? तो शमशी नहीं थी, नग्गर नहीं थी, जगत सुख नहीं थी, सुल्तानपुर नहीं थी। तो ईजी सा क्वेश्चन है, शमशी नहीं थी, बाकी तीनों थी। तो कुल्लू की राजधानी नगर भी है, जगत सुख भी है, सुल्तानपुर भी रही थी, बाकी शमशी कभी नहीं रही थी। थर्टी फोर है, in which district was Ghatotkacha the son of Bhima the character of Mahabharata born. तो महाभारत के जो आपने देखे होंगे करेक्टर कौन से, घटोत्कच थे, उनका जन्म किस स्थान पे हुआ था? तो बताइए, भीम के पुत्र थे, कुल्लू में हुआ था, मंडी में, शिमला में, किन्नौर में। तो बताइए थर्टी फोर का राइट आंसर क्या है? थर्टी फोर का जो राइट आंसर है वो है कुल्लू। तो जो घटोत्कच थे, जो भीम के सन थे, उनका जो बॉर्न हुए थे, जन्म हुआ था, वो कुल्लू में ही हुआ था। थर्टी फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए है। थर्टी फाइव है, the least populated village is in which district of Himachal Pradesh. तो सबसे कम आबाद गांव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो बताइए कौन से जिले में है? कुल्लू, किन्नौर, लाहौल स्पीति, सिरमौर। तो कुल्लू की बात करें तो कुल्लू में ही होंगे। तो हिमाचल के सबसे कम आबाद गांव कहाँ है? वो Kullu District में ही है। थर्टी सिक्स है, what was the population of Kullu district in दो हज़ार ग्यारह। तो ऐसे क्वेश्चन नहीं आते कि हाँ आपसे पूछ ले कि पॉपुलेशन कितनी है, मगर ये वही है, जब किस्मत खराब होगी तो, तो कुछ भी आ जाएगा। तो वैसे तो ये चीज़ें याद करने वाली होती नहीं, बस एक नज़र मारने वाली होती है। तो कुल्लू की पॉपुलेशन दो हज़ार ग्यारह में आपको पता है लास्ट बार जनगणना दो हज़ार ग्यारह में हुई है। अब दो हज़ार इक्कीस में होनी थी तो कोरोना की वजह से नहीं हुई, तो अभी तक तो हुई नहीं, दो हज़ार तेईस भी आ गया, तो अभी दो हज़ार ग्यारह वाली देखेंगे। तो दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जो कुल्लू की पॉपुलेशन थी वो कितनी थी? तो आपको सीधा आंसर बताता हूँ, चार लाख सैंतीस हज़ार नौ सौ तीन। बाकी ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते। थर्टी सेवन है, हु ब्रॉट द, अब थोड़ा सा जूम हो गया, इसको ठीक करते हैं। थर्टी सेवन है, who brought the idol of Raghunath ji from Ayodhya. तो रघुनाथ जी की जो प्रतिमा थी वो अयोध्या कौन लाए थे? तो ये भी इजी सा क्वेश्चन है, वेंगमणिपाल, राजेंद्र पाल, दामोदर दास या जगत सिंह। तो उस समय कुल्लू के राजा जगत सिंह थे, जिसने दामोदर दास को बोला था जो अयोध्या से रघुनाथ जी की मूर्ति लाने के लिए। तो कौन लाए थे? दामोदर दास लाए थे। थर्टी सेवन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। थर्टी एट है, which ruler installed the idol of Raghunath ji in Kullu in sixteen fifty three. तो मैंने अभी बताया आपको, दामोदर दास लाए थे, किसने बोला था? जगत सिंह ने बोला था। तो उस समय जो कुल्लू के राजा थे वो कौन थे जब रघुनाथ जी के आइडल को इंस्टॉल किया था कुल्लू में? तो ऑप्शन क्या क्या दे रखे हैं? सूरज सेन, जगत सिंह, सुल्तान चंद या अवध सिंह। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर है वो है जगत सिंह। तो जगत सिंह उस समय कुल्लू के राजा थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, thirty nine, the idol of Raghunath ji was brought from Ayodhya to Kullu in dash year. तो आपको वो सन बताना है जब अयोध्या से रघुनाथ जी की मूर्ति कुल्लू लाए गए थे, दामोदर दास ने लाई थी, sixteen fifty two, sixteen fifty, sixteen sixty या 1651। तो 39 का जो राइट आंसर है वो है 1651। तो दामोदर दास जी जो रघुनाथ जी की मूर्ति थी वो अयोध्या से कुल्लू कब लाए थे? 1651 में लाए थे। ईयर भी याद होना चाहिए आपको। 40 है, what was the most powerful king of Kullu princely state. तो कुल्लू जो रियासत थी उसके सबसे शक्तिशाली राजा कौन थे? तो कौन थे? बहादुर सिंह, जगत सिंह, कैलाशपाल या मान सिंह। तो कुल्लू के जो सबसे शक्तिशाली राजा थे वो कौन थे? वो जगत सिंह ही थे। 40 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। और एक और चीज़ बताता हूँ, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना, वहाँ पर अगर आप हमसे ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं तो उसकी सारी डिटेल्स मिल जाएगी। मेरा पर्सनल WhatsApp नंबर है, मुझे कुछ भी एग्जाम का नाम लिख के WhatsApp कर देना, मैं आपको डिटेल्स दे दूंगा। हमारी जो लाइव क्लासेज है वो 5 से 10 इवनिंग में लगती है। Himachal GK, India GK, Hindi, English, reasoning, हर एक सब्जेक्ट हम कवर करते हैं। डेली लाइव क्लासेज होती है और वो डेली रिकॉर्डेड भी मिल जाती है ताकि आप उन्हें बाद में भी देख सको। बाकी स्टडी मटीरियल, टेस्ट सीरीज सब कुछ हम ही प्रोवाइड करते हैं और आपकी बेहतरीन तैयारी करते हैं। मगर ऐसा है आपको भी अपने एफर्ट लगाने होंगे, हम तो बस आपको गाइड कर सकते हैं। और सिलेक्शन तभी होगी जब आप खुद से ठान लोगे कि आपको एग्जाम क्वालिफाई करना ही करना है। अब आपको पता है बहुत सारी वैकेंसीज आने भी वाली है हिमाचल प्रदेश में, तो ऐसा है तैयारी बहुत अच्छी करेंगे तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मिल जाएगी। बाकी आप मुझे WhatsApp करना, बाकी ऐसे नहीं एग्जाम के लिए करना, कोचिंग के लिए करना, बाकी कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए भी कर देना। हाँ कुछ समझ नहीं आ रहा, एग्जाम की डेट नहीं पता, या फिर एग्जाम होगा कब, या क्या पढ़ना है, तो वो सब जो चीज़ें होंगी वो भी मैं आपकी सॉर्ट आउट कर दूंगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है। 41 है, what was the literacy rate of Kullu district. तो कुल्लू जिले का साक्षरता दर कितनी है? तो इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में नहीं आते, बस एक आइडिया ले लो कि हाँ ये है। बाकी आपको 41 का जो राइट आंसर वो है 79.40%। तो ऐसा नहीं आता जो सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट जिस डिस्ट्रिक्ट का वो पूछेगा या सबसे कम वाली, मगर ऐसे सबका नहीं पूछेगा क्योंकि सबका याद करना तो इम्पॉसिबल टाइप ही हो जाता है, क्योंकि कौन याद रखता है इतने सारी चीज़ें याद करने को, पहले इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ने को, तो ये सब तो थोड़ा एक्स्ट्रा हो जाता है। 42 है, Bhuntar airport is in which district. तो भुंतर सबको पता है कहाँ है, ये Kullu District में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है 43, who planted British variety of apple orchards in Kullu valley. तो कुल्लू घाटी में ब्रिटिश किस्म के सेब किसने लगाए थे? तो सत्यानंद स्टोक्स ने, आरसी ली ने, जो है हैरिस ने या डलहौजी ने। तो ये भी इजी सा क्वेश्चन है। 43 का जो राइट आंसर है वो है आरसी ली। तो जो पढ़ता है उसके लिए इजी है, जो पहली बार कर रहा है उसके लिए डिफिकल्ट है, ठीक है। तो मैं तो सोच रहा हूँ कि हाँ आप पढ़ रहे हो, काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हो, तो आरसी ली है, इन्होंने जो है ब्रिटिश वैरायटी के सेब लगाए थे कुल्लू में। बाकी जो तैयारी शुरू से स्टार्ट कर रहा है उसको डिफिकल्ट आती है क्योंकि एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती तैयारी करने के लिए। बाकी मैक्सिमम स्टूडेंट्स तो काफ़ी सालों से लगे हुए हैं, क्योंकि आपको पता है हिमाचल में बेरोजगारी का लेवल बहुत बढ़ता ही जा रहा है, तो इतने साल हो गए तैयारी करते करते, जो चीटिंग करके यानी अनफेयर तरीके से पैसे दे के नौकरी लग रहे थे बहुत सारे लोग, तो ऐसा है जो डिजर्विंग कैंडिडेट थे वो नहीं लग पा रहे थे, तो उनको तो बहुत साल हो गए। बाकी अब उम्मीद है जो चीज़ें हैं वो फेयरली होगी, तो अब तो वो नौकरी ले ही लेंगे। 44 है, which national highway passes through Manali. तो मनाली से कौन सा जो है राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? तो N H twenty two, N H twenty या एन एच ट्वेंटी वन या एन एच वन। तो 44 का राइट आंसर क्या है? 44 का जो राइट आंसर है वो है एन एच ट्वेंटी वन। तो एन एच ट्वेंटी वन ही है, मनाली से गुजरता है। 44 का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
45 where was the oldest residence of the king of the princely state of Kullu located? तो जो कुल्लू रियासत के राजाओं का प्राचीनतम निवास कहाँ पर स्थित है? तो बताइए कुल्लू के राजाओं का प्राचीनतम निवास कहाँ था? हरिद्वार में, मथुरा में, प्रयाग में या मगध में? तो 45 का जो राइट आंसर है वो क्या है? वो है मग प्रयाग, ठीक है। तो प्रयाग में इनका जो है वो प्राचीनतम निवास मिलता है, यानी यहाँ से वो प्रयाग से आके इन्होंने जो है कुल्लू में कुल्लू रियासत की स्थापना की थी। 46 है when was Kullu district merge with Himachal Pradesh? तो कुल्लू जो है उसे हिमाचल प्रदेश में कब मिलाया गया? तो मैंने आपको बताया था 1 नवंबर 1966 को पंजाब का पुनर्गठन होता है, तब जो कांगड़ा है, कुल्लू है, लाहौल स्पीति है, शिमला है, उसे हिमाचल प्रदेश में मिलाया जाता है। तो ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है। जो 44 6 है इसका राइट आंसर 1966 है। 1966 1 नवंबर 1966 को इनको मिलाया जाता है। फिर है, फिर हमारे क्वेश्चन ही खत्म हो गए। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपको Kullu District से रिलेटेड पता होने चाहिए थे। बाकी आज की वीडियो को मैं इतने रखता हूँ। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। बाकी आपसे अगली क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, थैंक यू।